Location targeting, age and gender, ये तीनों चीजें आप अपने एडसेट में कैसे सेट कर सकते हैं ये हम आज इस वीडियो में सीखने जाएंगे। So hello guys, my name is Himanshu Tiwari, welcome to our WsCube Tech YouTube channel. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि आज हम पर्टिकुलरली एडसेट के अंदर जो ऑडियंस टारगेटिंग का एक पार्ट होता है location targeting, age and gender, ये तीन चीजें हम यहाँ पर डीप में देखने जाएंगे। So let's start. यहाँ पर मैं फटाक से कैंपेन क्रिएट कर लेता हूँ। Then just click on the traffic campaign, then just click on the continue. यहाँ पर मैं आता हूँ डायरेक्टली एडसेट के अंदर। एडसेट के अंदर मैं वेबसाइट ही रहने देते हैं और यहाँ पर आते हैं ऑडियंस टारगेटिंग पे, जो कि आपका है पहला पार्ट लोकेशन। ये कस्टम ऑडियंस हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर हम लोकेशन देखते हैं। लोकेशन, अब यहाँ पर जब भी आप कोई भी कैंपेन रन करते हैं तो पर्टिकुलरली आपको यहाँ पर कंपलसरी होता है लोकेशन टारगेटिंग, मतलब कि आप किस लोकेशन में अपना एडवर्टीजमेंट दिखाना चाहते हैं, ठीक है। लाइक कोई सिटी के अंदर, कोई स्टेट के अंदर, कोई कंट्री के अंदर, कोई पिन कोड के अंदर, कोई स्पेसिफिक डीएमए के अंदर। डीएमए, डीएमए क्या, डेजिग्नेटेड मार्केट एरिया, लाइक कोई एड्रेस, कोई प्लेस, ठीक है, लाइक वहां पर आपको एडवर्टीजमेंट दिखाना है। तो ये पूरा सिनेरियो कैसे होता है लोकेशन टारगेटिंग में, ये देखते हैं गाइस। सबसे पहले यहाँ पर आपको चार ऑप्शन आ रहे हैं। चार ऑप्शन इन द सेंस क्या, पीपल लिविंग इन और रिसेंटली इन दिस लोकेशन, मतलब कि जो भी लोकेशन आप टारगेट करोगे उस लोकेशन में जो रह रहा है या फिर कोई रिसेंट शिफ्ट हुआ है उन ऑडियंस को ऐड दिखेगी। जैसे कि एग्जांपल मुंबई, मैंने टारगेट करा लोकेशन मुंबई। अब मुंबई में जो ऑलरेडी रह रहे हैं, ठीक है, काफी टाइम से जो रह रहे हैं और जो ट्रैवलिंग करके शिफ्ट हुए हैं अभी मुंबई में, तो दोनों ऑडियंस को एडवर्टीजमेंट दिखेगा। तो उसी का मतलब होता है लिविंग और रिसेंटली इन दिस लोकेशन का। देन सेकंड आता है आपका option people living in this location, मतलब जो ऑलरेडी उस लोकेशन में रह रहे हैं, that is the meaning of like people living in this location. ये स्पेसिफिक बात हो गई। देन थर्ड आता है people recently in this location, मतलब कि जो रिसेंटली शिफ्ट हुए हैं उस लोकेशन में, एक वो लोकेशन हो गई। देन फोर्थ ऑप्शन आता है people travelling in this location. अब जैसे कि मैंने मुंबई लिया, ठीक है, अब जितने लोग यहाँ पर ट्रैवलिंग कर रहे हैं मुंबई के लिए और उनका जो रेडियस है, किलोमीटर है, वो 125 माइल्स या फिर 200 किलोमीटर अवे है, मतलब वो दूर है उस लोकेशन से, तो उनको आपका एडवर्टीजमेंट दिखेगा, राइट। सो इन चारों तरीके से आप अपनी लोकेशन को जस्टिफाई कर सकते हैं। अब आपके माइंड में क्वेश्चन आएगा कि सर यहाँ पर ये चारों ऑप्शंस हैं, ठीक, तो हमको यहाँ पर कौन सा ऑप्शन लेना बेटर होगा, ठीक है। तो यहाँ पर गाइस मैक्सिमम केसेस में फर्स्ट वाला ऑप्शन ज्यादा यूज करा जाता है guys, people living in this location और रिसेंटली इन दिस लोकेशन, ये दोनों ऑप्शंस यहाँ पर यूज करे जाते हैं। बट सम केस में, सम सिनेरियो में वहां पर हम इंडिविजुअल भी यहाँ पर हम टारगेट करते हैं लिविंग और रिसेंटली, राइट।
देन यहाँ पर हम जैसे फॉर एग्जांपल हमने यहाँ फर्स्ट ले लिया। अब यहाँ पर आप लोकेशन, मतलब जो भी लोकेशन आपको टारगेट करना है आप लोकेशन टारगेट करेंगे। जैसे यहाँ पर मेरे को टारगेट करना है इंदौर, मैंने इंदौर लिखा, यहाँ पर देखिए इंदौर सिटी। अब ध्यान से देखिएगा गाइज, यहाँ पर क्या आ रहा है, ये सिटी आ रहा है, ठीक है, like this is a city basically. Then Indore West Virginia United State, ये भी क्या है, ये यूएस की एक सिटी है, है ना। तो ये एक यूएस की सिटी आ गई यहाँ पर, ठीक है। अब उसके नीचे आप देख रहे हैं ये ये एड्रेसेस दिखा रहे हैं, जैसे इंदौर उज्जैन रोड उज्जैन, ठीक है, ये एक एड्रेस हो गया, ये कोई सिटी नहीं है, कोई ये स्टेट नहीं है, कोई कंट्री नहीं है, कुछ भी नहीं, ये एक एड्रेस है, कोई स्पेसिफिक लोकेशन है। फिर यहाँ पर आप देख सकते हैं B R T S route Bhopal Madhya Pradesh India, ये भी एक आपका एड्रेस है। यहाँ पर देखिए सब एड्रेस आ गया। अब आपको ऐसे सिटी टारगेट करना है, आपने सिटी टारगेट कर लिया, यहाँ से आप उसका रेडियस चूज कर सकते हैं, आपको कितने रेडियस में एडवर्टीजमेंट दिखाना है, मतलब कि इसे टेन माइल से लेकर यहाँ पर फिफ्टी माइल्स आपको यहाँ पर दिख रहा है, तो आपको जितना भी लेना है यहाँ से आप ले सकते हैं, टोटली डिपेंड ऑन अस। फिर यहाँ पर अगर मान लीजिए आपको पूरा स्टेट टारगेट करना है, तो यहाँ पर मैंने दिल्ली, अब उसके आगे देखिए उसके आगे क्या लिखा है यहाँ पर स्टेट, ये आपने स्टेट टारगेट कर लिया, राइट। अब यहाँ पर मान लीजिए फॉर एग्जांपल कोई आपको लाइक लोकेशन टारगेट करनी है, location in the location in the sense कोई प्लेस हो गया, कोई एड्रेस हो गया, कोई एरिया हो गया, आपको वो टारगेट करना है, तो उस एरिया का नाम यहाँ पर आप लिख सकते हैं। जैसे यहाँ पर मैं बात करूँ, यहाँ पर मैंने लिखा रतनाड़ा, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर मैंने लिखा रतनाड़ा, अब यहाँ पर देखिए रतन, ये प्लेस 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 की लिस्ट आ गई। अब मुझको रतनाड़ा एयरपोर्ट जोधपुर, मेरे को ये लोकेशन टारगेट करना है, तो मैंने ये लोकेशन को चूज करा। अब यहाँ से मैं उसका रेडियस यहाँ पर लाइक जो भी सेट करना है कर सकता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर दो फर्क है गाइस। पहला, आपने जब सिटी लिया था तो आपने नोटिस करा होगा कि वहां पर आपको टेन माइल से लेकर, मतलब दस माइल से लेकर फिफ्टी तक यहाँ पर आप टारगेट कर सकते थे, मतलब जो भी इसका रेडियस आपको लेना है, ठीक है। और जब आप यहाँ पर कोई प्लेस या कोई एड्रेस पे आते हो तो यहाँ, यहाँ पर वन से स्टार्ट होता है और फिफ्टी तक जाता है। तो दोनों यहाँ पर लाइक रिगार्डिंग द माइल्स वो डिफ्रेंशिएट यहाँ पर लाइक uh, सामने आता है कि सिटी में दस माइल से स्टार्ट होता है और एड्रेस में वन माइल से स्टार्ट होता है। तो यहाँ पर आपका फर्क क्या पड़ेगा, फर्क यह पड़ता है टेन माइल्स का फर्क पड़ जाता है। तो आपको लगता है कि उस सिटी से आपको थोड़ा सा आउटसाइड में ऐड दिखाना है, तो आप फिर वहां पर लाइक यूज कर सकते हैं, लाइक उस सिटी का कोई एड्रेस यूज करें या प्लेस यूज करें, देन आप लाइक उसके माइल्स वहां पर इंक्रीज कर दें, राइट। अब देन इसके बाद गाइस आपको यहाँ पर अगर बल्क में कोई लोकेशन अपलोड करना है, आपके पास पूरी लिस्ट है, यहाँ पर सिटीज की पूरी लिस्ट है या कंट्रीज की लिस्ट है या स्टेट की लिस्ट है या फिर पिन कोड की लिस्ट है, ठीक है, एक्स वाई जेड, तो यहाँ पर आप उस लिस्ट को भी टारगेट कर सकते हैं, राइट। अब जैसे कि यहाँ पर मैं फॉर एग्जांपल ले लेता हूँ, जैसे राजस्थान पिन कोड्स मैंने यहाँ पर ले लिए, ठीक है, और ठीक है, यहाँ पर हम सबसे पहले लिस्ट निकाल लेते हैं। अब जैसे कि ट्वेंटी एट लाइक रोज़ है तो यहाँ पर लिस्ट आ जाएगी सामने। यस, ये आ गई गाइज यहाँ पर। अब मैं आपको बल्क में पिन कोड से आप कैसे टारगेट कर सकते हो बल्क में, क्योंकि हम वन बाय वन करेंगे तो लाइक थोड़ा सा हमारा टाइम भी जाएगा, तो कोई सेंस नहीं निकलेगा। तो यहाँ पर गाइज आप आपको एक ऑप्शन दिख रहा है ऐड लोकेशन इन बल्क, ठीक है। मैं इस लोकेशन पे गया, यहाँ पर टारगेट करने के बाद मैं लोकेशन टाइप में आप देख रहे हैं, आप इतने टाइप से यहाँ पर बल्क में भी लोकेशन टारगेट कर सकते हैं, जैसे कि countries, region, states, DMA, designated market area, cities, postal code and address. अभी हमारा मेन कंसर्न क्या है, पोस्टल कोड है, तो यहाँ पर मैंने पोस्टल कोड लिखा और यहाँ पर मैं कंट्री ले लूँगा, किस कंट्री का पोस्टल कोड है, यहाँ पर हम कंट्री ले लेते हैं India. अभी यहाँ पर हम ले लेते हैं, जैसे मैंने इसको कॉपी करा, then just click on the enter, यहाँ पर सेकेंड ले लेते हैं, यहाँ पर पाँच से लेके मैं आपको दिखा देता हूँ गाइस। अब देखिए इतने मैंने यहाँ पर ले लिए, ठीक है। अब इनका अलाइनमेंट हम सही कर लेते हैं, ठीक है। इतने सारे पिन कोड्स हो गए, ये तो राजस्थान के थे, अब मैं कुछ बाहर के भी ले लेता हूँ, जैसे four five six zero one zero right and four five two double zero one, ठीक है। और एक हम रैंडमली ले लेते हैं three four two one six one, ठीक है। ये मैंने रैंडमली ले लिया, तो गलत भी होगा तो वहाँ पर एक एरर आ जाएगा, जिससे हमको और समझ में आ जाएगा कि उस एरर को सॉल्व कैसे करना है, है ना। तो यहाँ पर मैंने इसको मैच लोकेशन पे क्लिक करा, सारी चीज़ हमारी सही है, जो हमने कॉपी पेस्ट करा और जो दो मैंने पिन कोड्स लिखे थे वो भी सही है, बट यहाँ पर एक एरर आ रही है सामने, आप देख सकते हो वन एरर। अब जो मैंने मन से लिखा था वो आपको एरर यहाँ पर शो होने लग गई। आपको इसको एडिट करना है, यहाँ से आप एडिट कर सकते हैं, आपको डिलीट करना आप डिलीट भी कर सकते हैं। तो मैंने इसको यहाँ से हटा दिया। नाइन लोकेशंस मैंने टारगेट करे थे, मतलब नाइन पिन कोड्स मैंने टारगेट करे थे, वो नाइन के नाइन यहाँ पर आ गए, नो की नो यहाँ पर मैच कर गए प्रॉपरली। अब वहाँ पर आप देख सकते हैं सारे कौन से सिटी के पिन कोड से वो सब आपको यहाँ पर दिखा रहा है, ठीक है। जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं कि लाइक यहाँ पर आपको अजमेर का भी है, अलवर का भी है, ठीक है। यहाँ पर सारे पिन कोड्स आपको दिख रहे हैं, ठीक है। ये इंदौर का, ये उज्जैन का, सब दिख रहा है। अब मेरे को इन सभी लोकेशंस को ऐड करना है। अब मैं यहाँ पर ऐड नाइन लोकेशन कर दूंगा, वो नो की नो लोकेशन अब मेरे लोकेशन टारगेटिंग के अंदर आ जाएंगे। सो इस तरीके से गाइज हम यहाँ पर लाइक सिंगल सिंगल लोकेशन भी टारगेट कर सकते हैं और इसी तरीके से हम यहाँ पर बल्क में भी लोकेशन टारगेट कर सकते हैं, राइट। देन अब इसके बाद यहाँ पर एक छोटा सा ऑप्शन और बचता है गाइज, मैं इसको यहाँ पर सबसे पहले हटा देता हूँ सभी को। अब मैं आपको एक और ऑप्शन बताता हूँ कि एक और ऑप्शन का मतलब क्या है। तो जैसे गाइज यहाँ पर मैंने लिया इंदौर, मैंने लोकेशन टारगेट करा इंदौर, ठीक है। अब यहाँ पर आपको एक ऑप्शन दिख रहा है ये ड्रॉप पिन का, ठीक है। अब ये ड्रॉप पिन का मतलब क्या है, अब ड्रॉप पिन को यहाँ पर मैंने क्लिक करा। ड्रॉप पिन मतलब क्या हो गया, ऐसी लोकेशन जो फेसबुक की लाइक मैप में या फेसबुक के लोकेशन में नहीं आ रही है, आपको उस लोकेशन तक पहुंचना है, आपको उस लोकेशन को टारगेट करना है। Then we need to use a drop pin option. अब जैसे यहाँ पर मैं इसको जूम आउट करता हूँ, ठीक है। अब जैसे ये नया पुराना मेन रोड ये आप देख रहे हैं, ठीक है। अब मेरे को इसी लोकेशन को टारगेट करना है, ठीक है। या फिर मान लीजिए मेरे को पर्टिकुलरली और कोई लोकेशन को लेना है, तो मैं यहाँ पर इसको पहले ड्रैग एंड ड्रॉप करके यहाँ पर मैं लाइक ले लेता हूँ। अब जैसे यहाँ पर हम देखते हैं कि हमको इसे ये ले लेते हैं आईटीआई कॉलेज मेन रोड, या फिर ये मेघदूत गार्डन आपको दिखा रहा है, ठीक है। अब मेघदूत गार्डन मान लीजिए कि फेसबुक के लोकेशन में आ ही नहीं रहा है, हमने बहुत सर्च कर लिया नहीं आ रहा है, या तो हमने क्या करा उसके आसपास के लोकेशन को हम टारगेट कर लेंगे, या फिर या फिर हमने उस सिटी को टारगेट कर लिया, उस सिटी उस सिटी को टारगेट करने के बाद हमने मैप में उसको एक्सप्लोर करा, वो मिल गया। अब देखिए जैसे कि मैंने उस पर जैसे क्लिक करा तो आपके ऑटोमेटिकली वो रेडियस वाली ऑडियंस यहाँ पर आ गई। अब आप यहाँ पर वो माइल सेट कर सकते हैं कि आपको कितने माइल्स में आपको ऐड दिखाना है। जैसे यहाँ पर एक माइल लिया तो वो वन माइल्स के अंदर ही आपका एडवर्टीजमेंट दिखेगा। लाइक जैसे कि अब इसको यहाँ पर मैं जूम आउट करता हूँ, जूम आउट पे देखिए ये आपका वही वही लोकेशन है जो हमने ड्रॉप पिन से हमने सिलेक्ट करा था, ठीक है। तो यहाँ पर हमने तीन वेरिएशंस देख लिए गाइस आपकी लोकेशन टारगेटिंग में। एक नॉर्मल लाइक आप सिटी वाइज आप सिंगल सिंगल करके वहां पर आप टारगेट कर सकते हैं। सेकंड हमने देखा यहाँ पर बल्क में कैसे कर सकते हैं आप टारगेटिंग। थर्ड हमने देखा उस ड्रॉप इन की हेल्प से आप स्पेसिफिक लोकेशन तक कैसे पहुंच सकते हैं जो कि फेसबुक में नहीं है, राइट। अब यहाँ पर आता है, ये तो लोकेशन हमने समझ लिया। अब नीचे आप आएंगे तो नीचे आपको एज दिखेगा, लाइक जो भी एज ग्रुप को आपको टारगेट करना है वो एज ग्रुप यहाँ पे यहाँ पर आप टारगेट कर सकते हैं, ठीक। मेरे को 18 से लेकर 20 से लेकर 21 से लेकर मेरे को फॉर एग्जांपल 48 तक मेरे को टारगेट करना है, तो यहाँ पर मैं एज ग्रुप टारगेट कर लूंगा कि इस एज ग्रुप के ऑडियंस को ही ऐड दिखाना है, सिंपल। लाइक स्पेसिफिक आपको जेंडर टारगेट करना है तो यहाँ पर आप मैन वुमेन या ऑल जो भी आपको लेना आप ले सकते हैं, बट टोटल डिपेंड करता है कि हमारा पर्पस या फिर प्रोडक्ट क्या है। अगर वो मेंस प्रोडक्ट है तो मैन को करिए, अगर वो वुमेन प्रोडक्ट है तो आप वुमेन को करिए, इट डिपेंड्स, ठीक है। सो ये हमने गाइस देखा है location targeting, gender and age. इस तरीके से आप अपने फेसबुक के किसी भी कैंपेन के अंदर लोकेशन, एज और जेंडर को यूज कर सकते हैं in terms of targeting. So guys in this video इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you, take care, bye bye.